हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक नई रेसिपी। ये है leftover roti, यानी कि बची हुई रोटी का पॉकेट पिज़्ज़ा। ये देखिए मेरे पास रोटी बच गई थी, मैंने उससे बनाया है, बहुत ही अच्छा बना है और उसको बच्चे फिर फटाफट से खा गए। ये देखिए मेरे पास एक रोटी थी बची हुई, ये मैंने कुछ सब्ज़ी ले लिया। आप इसमें पनीर, कॉर्न जो चाहें ऐड कर सकते हैं। ये मियोनी ले ली है मैंने और ये है टोमेटो केचप और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा चाट मसाला। और ये है मेरे पास चुकंदर, मैंने घिस लिया है, प्याज थोड़ा काट लिया है, थोड़ी शिमला मिर्च काट लिया बारीक बारीक। ऐसे हम इस रोटी को बीच से कट कर लेंगे और इसको अलग करके हम इसमें भर देंगे ये स्टफिंग। आपके पास चीज़ हो, चीज़ स्लाइस या क्यूब, आप वो भी ऐड कर दे। बच्चों को चीज़ बड़ी पसंद होती है तो अच्छे से खा लेते हैं। और इस पर हम लगा लेंगे अब सॉस। आप जितना भी चाहें बच्चों को पसंद हो, कम ज़्यादा उस हिसाब से लगा लें। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना ना भूलें। और आप बची रोटी से क्या बनाते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ, ताकि मैं भी उन रेसिपीज़ को ट्राई कर सकूँ और जो लोग नहीं जानते हैं उन तक वो रेसिपीज़ पहुँचा सकूँ। ये देखिए अपनी मनपसंद सब्ज़ी आप इसमें ऐड कर सकते हैं, मैंने ये सब किया है। आप पनीर, कॉर्न जो भी आपके पास हो, कैबेज हो, वो भी डाल सकते हैं। अब इस पर हम डाल देंगे मियोनी ज़रूरत के हिसाब से। और ये बहुत ही इसका अच्छा फ्लेवर आ जाता है, इससे बच्चे खुश होकर खा भी लेते हैं और लेफ़्ट ओवर हमारा खाना यूज़ भी हो जाता है। ये थोड़ा सा इस पर हम डाल देंगे चाट मसाला। आप थोड़ा तीखा बनाना चाहें इसको तो ऊपर से इसके थोड़ा चिली फ्लेक्स या मिर्च भी डाल सकते हैं। मैंने सिर्फ चाट मसाले ऐड किया है। ये मेरे पास है मोज़रेला चीज़, आपके पास चीज़ स्लाइस हो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। इसको मैं डाल दूँगी घिस कर, तो आपको जितना पसंद हो आपके बच्चों को आप उतना चीज़ डाल दें। ये अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तो बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही हेल्दी भी हो जाएगी रेसिपी हमारी। इस बहाने बच्चे वेजीज भी खा लेंगे। कैरेट डालना चाहे आप उसको भी घिस के बारीक डाल सकते हैं, पनीर डाल सकते हैं, जो भी चाहें वो सब्ज़ी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और इस बहाने बच्चे खा भी लेंगे और उनको हेल्दी खाना भी मिल जाएगा, बाहर के पिज़्ज़ा वगैरह खाने से बचेंगे। ये हम ले लेंगे घी, आप चाहे तो बटर में भी सेक सकते हैं इसको। अब इनको हम ऐसे रख देंगे तवे पर। मैंने सिंपल तवा लिया है, आपके पास नॉन स्टिक पैन हो उसमें भी सेक सकते हैं आप इनको। और बस इनको ऐसे टर्न कर देंगे और क्रिस्पी होने तक इनको हम सेक लेंगे। जब ये क्रिस्पी हो जाए तो आप इसको टोमेटो केचप के साथ सर्व करें। तो आप क्या बनाते हैं leftover roti बचती है तो बताएँ ज़रूर। और अगर वीडियो पसंद आए तो फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें और मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लें ऐसी नई नई रेसिपी देखने के लिए।
ये देखिए कितना अच्छा इसका कलर आ गया है। उनको ऐसे धीरे धीरे हम प्रेस कर लेंगे तो सारा वो चीज़ है मेल्ट हो जाएगा वो तो बहुत अच्छा लगेगा और ये क्रिस्पी भी हो जाएँगे ऐसे। तो इनको मीडियम आंच पर आप ऐसे धीरे धीरे प्रेस कर लें तो ये बहुत क्रिस्प हो जाएँगे। देखिए मेल्ट हो गया हमारा चीज़, वो निकल रहा है साइड से। ये देखिए तैयार है हमारी। आप बताइए इनका क्या नाम रखें हम। ये देखिए लेफ़्ट ओवर रोटी का आप कुछ भी बोल सकते हैं, स्टफ़ रोल बोल सकते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं। तो देखिए तैयार है हमारी रेसिपी। तो आप लोग भी बनाइए, खाइए और अपना एक्सपीरियंस ज़रूर बताइएगा। ये देखिए इसको अंदर से हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए, thanks for watching.